हाय गाइस, स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल professional beauty world में। कैसे हैं आप सब? सो गाइस, आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ ये ultra bright cream जो कि काफ़ी यूज़ होती है हमारे इंडिया में। एंड हम देखेंगे कि क्यों हम इसको यूज़ करते हैं और क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हैं, क्या इससे हमें बेनिफिट है, हमको कब यूज़ करनी चाहिए, कैसे यूज़ करनी चाहिए, सब कुछ डिटेल में हम बात करेंगे। सो, अगर आप ये क्रीम यूज़ करने वाले हैं तो एक बार ये वीडियो पूरा देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको बिल्कुल ऑथेंटिक नॉलेज मिलेगी। मैं जो होता है वही बताती हूँ, कुछ भी अपनी तरफ से नहीं बताती हूँ। बिल्कुल डीपली मैं सर्च करती हूँ एंड उसके बाद में मैं आपके सामने रिज़ल्ट लेकर आती हूँ। सो, जो भी होगा ट्रू होगा, इसलिए अगर आप ये क्रीम यूज़ करना चाहते हैं तो अगर आप ये वीडियो देख लेंगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। आप किसी भी तरह के साइड इफ़ेक्ट से बच जाएंगे एंड आपको प्रॉपर पता चलेगा कि आपको कैसे यूज़ करनी है। क्योंकि देखिए कितना ही अच्छा प्रोडक्ट ले लो, लेकिन अगर आपको यूज़ करना पता नहीं होगा, जैसे अभी हम मेकअप करते हैं एंड हमें टेक्निक पता नहीं होगी तो आप कितना ही अच्छा प्रोडक्ट ले लो, आप अच्छा मेकअप नहीं कर सकते हैं। और अगर आपको टेक्निक पता है तो अगर प्रोडक्ट आप थोड़ा मीडियम भी लेंगे तो भी चलेगा, बट आपको मेकअप करना आना चाहिए। तो वैसा ही अगर हम ये क्रीम्स यूज़ करते हैं तो हमको कैसे भी उठा के नहीं लगा लेनी है, हर चीज़ का एक तरीका होता है, तो वो हमको पता होना चाहिए कि हमें कब यूज़ करनी है, कैसे यूज़ करनी है एंड किस कंडीशन में हमको यूज़ नहीं करनी है। तो वही सब मैं आपको बताने वाली हूँ। सो वीडियो एंड तक देखिएगा एंड वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो गाइस, जो ये ultra bright cream है ये तीन दवाओं के कॉम्बिनेशन से बनी है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, हाइड्रोक्विनोन, ट्रेटिनोइन एंड मोमेटासोन, जो कि बहुत सारी दवाओं में। तो मैं आपको बता दूं कि इसको हमें किस प्रॉब्लम में यूज़ करना है। देखिए, सबसे पहली बात तो यही है कि हम ये दवा क्यों यूज़ कर रहे हैं, मतलब हमको क्या प्रॉब्लम है तब हम ये दवा यूज़ कर रहे हैं, है ना। सो मिलाज्मा, जिनको भी हाइपर पिगमेंटेशन मिलाज्मा की प्रॉब्लम है तो वो इस दवा को यूज़ कर सकते हैं, मोस्टली उसके ट्रीटमेंट में ये दवा। तो गाइस, अभी हम इसके बेनिफिट्स देख लेते हैं कि इसके बेनिफिट्स क्या-क्या हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि मिलाज्मा क्या होता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसका मोस्टली यूज़ होता है मिलाज्मा की प्रॉब्लम में। तो मिलाज्मा होता है, देखिए आपने मोस्टली देखा होगा लेडीज़ के फेस पर ज़्यादा होती है ऐसी प्रॉब्लम, थोड़े ब्राउन से कलर के इस टाइप के निशान होते हैं जिनको हम झाइयाँ भी बोल सकते हैं। सो ऐसे जो पैचेस बन जाते हैं उस प्रॉब्लम में हम इसको यूज़ करते हैं। अभी जो प्रेगनेंसी में मार्क्स हो जाते हैं, किसी के लग जाती है, किसी तरह की चोट आती है, तो उसके निशान को हल्का करने में भी ये हेल्प करती है और हमारी स्किन को लाइट करने में भी हेल्प करती है। सो कोई भी आपके गहरे दाग धब्बे हो तो वहाँ पर आप इसको अप्लाई कर सकते हैं।
और ये उनको थोड़ा सा कम करने में आपकी हेल्प करेगी, ठीक है। किसी भी तरह की रेडनेस हो, चकत्ते हो, दर्द हो, खुजली हो, उसको भी ये कम करता है। लेकिन देखिए, आपको हमेशा जब भी आप यूज़ करेंगे डॉक्टर के सजेशन से ही यूज़ करेंगे, अदरवाइज़ आप ये क्रीम यूज़ नहीं करेंगे। तो डॉक्टर ने आपको जैसे बताया है उस तरीके से आपको यूज़ करना है। देखिए, मैं आपको कॉमन तरीका बताऊंगी, लेकिन वैसे आपको डॉक्टर से कंसल्ट करके यूज़ करनी है। ओके, सो देखिए किस तरह से आपको, देखिए जब भी आप इसको यूज़ करेंगे आपके हैंड वॉश होने चाहिए। जहाँ भी आप इसको फेस पर या कोई भी तरह के आपके प्रेगनेंसी के दाग धब्बे हैं, आ, कहीं भी आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो आपको हमेशा अपने हैंड वॉश रखने हैं एंड जिस अफेक्टेड एरिया पर आप इसको अप्लाई कर रहे हैं वो एरिया वॉश होना चाहिए एंड ड्राई कर लेना है एंड उसके बाद में आपको इसको अप्लाई करना है। नाइट में आपको इसको यूज़ करना है, डे में आप इसको यूज़ नहीं करेंगे। डे में आप कोई भी अच्छा सा सनस्क्रीन यूज़ करेंगे, ठीक है। अब डॉक्टर ने आपको जितना टाइम का बोला है आपको उतना टाइम ही यूज़ करना है, उसके बाद में आप इसको यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा यूज़ करने से हम जो मोमेटासोन है वो स्टेरॉयड है एंड इसका स्किन को फिर एडिक्शन हो जाता है और जब तक फिर आप इसको यूज़ नहीं करते हैं तो आपको आपकी स्किन रेड हो जाएगी या वापस आपके निशान हो जाएंगे, स्किन को और ज़्यादा काला बना सकती है अगर आप लॉन्ग टाइम इसको यूज़ करते हैं। ओके, सो इसलिए डॉक्टर के सजेशन से, डॉक्टर ने जितने टाइम आपको रिकमेंड की है उतने टाइम ही आप इसको यूज़ करें। मोस्टली आप इसको three to four week use कर सकते हैं, उससे ज़्यादा आप बिल्कुल इसको यूज़ नहीं करेंगे। और उसके साइड इफ़ेक्ट क्या-क्या हो सकते हैं, आप ये दवा यूज़ कर रहे हैं, आपको डॉक्टर ने भी सजेस्ट किया है, लेकिन आपको लग रहा है कि आपको इसका साइड इफ़ेक्ट हो रहा है, मीन साइड इफ़ेक्ट जैसे कि आपको स्किन पे रेडनेस हो रही है, खुजली हो रही है, कोई भी तरह की जलन हो रही है, बर्न सा फील हो रहा है, या लाल लाल दाने हो गए हैं आपकी स्किन पर, तो ऐसे में आपको इसका यूज़ बंद कर देना है एंड आपको देखना है या तो वो खुद ठीक हो जाते हैं, अगर नहीं होते हैं तो फिर आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना है एंड उसके बाद में डॉक्टर देख लेंगे, अगर ज़्यादा प्रॉब्लम हुई तो वो अपने हिसाब से आपको ट्रीटमेंट देंगे, ठीक है। बट आपको अगर कोई भी तरह का साइड इफ़ेक्ट हो रहा है तो फिर आपको इसको बिल्कुल यूज़ करना बंद कर देना है, है ना। अभी देखिए इसके मैं कुछ आपको सब्स्टिट्यूट दे रही हूँ जो कि अगर आपको ये क्रीम नहीं मिल रही है तो आप ले सकते हैं। तो देखिए एलोसोन एच टी क्रीम आती है, वो आप ले सकते हैं। एंड सेकंड जो मैं आपको बता रही हूँ मेलनोर क्रीम आती है, वो आप ले सकते हैं। skin shine cream ले सकते हैं। देखिए मैं आपको दिखा दूँ skin shine cream, जिसमें कि देखिए ये यही कॉम्बिनेशन है, हाइड्रोक्विनोन, ट्रेटिनोइन एंड मोमेटासोन। तो ये वाली भी आप इसके सब्स्टिट्यूट के रूप में ले सकते हैं। एंड एक क्रीम आती है गाइज लुक ब्राइट, है ना, वो भी आप ले सकते हैं। ये टॉरेंट फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड की है। सो इस तरह से आप ये वाली क्रीम्स ले सकते हैं अगर आपको ये नहीं मिल रहा है तो, है ना।
अब हम देख लेते हैं कि ये जो कॉम्बिनेशन है दवाओं का, ये किस तरह से वर्क करता है। जो ये हाइड्रोक्विनोन है, ट्रेटिनोइन है, मोमेटासोन है, ये कैसे हमारे चेहरे के दाग धब्बे का इलाज करता है। तो हाइड्रोक्विनोन क्या करता है, हाइड्रोक्विनोन हमारे स्किन के दाग धब्बों को दूर करने वाली दवा है। ये हमारी स्किन में जो पिगमेंट होता है मेलानिन, उसकी मात्रा को कम करता है। जो मेलानिन पिगमेंट है वो हमारे स्किन के कलर को डार्क बनाता है, तो उसकी मात्रा को ये कम करता है। तो उससे हमारी स्किन थोड़ी सी लाइट।
गाइस ये लगती है।
बहुत ज़रूरी है जानना कि हम जो दवा यूज़ कर रहे हैं उसमें जो कॉम्बिनेशंस हैं वो हमें किस तरह से वर्क करेंगे। अब मोमेटासोन जो है वो एक स्टेरॉइड है। देखिए मोमेटासोन है वो एक स्टेरॉइड है जो कि जो आपके प्रोस्टाग्लैंडिन को बनने से रोकता है, जिससे क्या होगा आपकी स्किन में ला रेडनेस, सूजन और खुजली की प्रॉब्लम नहीं होगी और आपकी जो प्रॉब्लम है उसको ये जस के तस रोक देता है। ट्रेटिनोइन एक विटामिन ई है जो कि हमारे स्किन को नया बनाने का काम करता है। ओके, सो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि देखिए बहुत ज़्यादा लॉन्ग टाइम अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो आपको उसके बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा लॉन्ग टाइम आप इसको यूज़ नहीं करेंगे। आपकी स्किन अगर आपको लग रही है कि बहुत शाइनी हो रही है, ग्लोई हो रही है और इसके चक्कर में आप इसको बार बार यूज़ करे जा रहे हैं, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि क्लाइंट को लगता है कि आ, मेरी स्किन तो बहुत अच्छी हो गई है तो फिर क्यों मैं इसका यूज़ करना बंद करूं, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप इसको बहुत ज़्यादा लॉन्ग टाइम यूज़ करेंगे तो जो मोमेटासोन स्टेरॉइड है ये बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट भी देगा आपको, तो इसलिए आपको यूज़ नहीं करना है, वरना हो सकता है कि जो आपका पहले कलर था उससे भी ज़्यादा काला आपके स्किन को कर दे एंड उससे ज़्यादा आपकी स्किन पर दाग धब्बे हो जाए, पिगमेंटेशन हो जाए। इसलिए आपको एक लिमिटेड टाइम तक ही इसको यूज़ करना है, अदरवाइज़ आपको इसको यूज़ नहीं करना है। और अगर आपको कुछ और ज़्यादा डिजीज़ है तो देखिए डॉक्टर से कंसल्ट करके आप इसको यूज़ करेंगे। एंड जब भी आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो आपके कोई भी ओपन एरिया पर ये दवा नहीं जानी चाहिए, तो इसलिए आपको ये ध्यान में रखना है कि कोई भी आपके नोज़, ईयर, ऐसा कोई भी जो ओपन एरियाज़ होते हैं हमारे, वहाँ पर ये दवा नहीं लगनी चाहिए। सो प्रॉपर आप देखकर यूज़ करेंगे। एंड देखिए 25 ग्राम हमें इसमें मिल रही है। एंड uh, यहाँ पर देखिए एमआरपी की अगर हम बात करते हैं तो इसकी एमआरपी है देखिए one fifty five rupees and two thousand twenty two से हम 2024 तक इसको यूज़ कर सकते हैं। एंड गाइज देखिए यहाँ पर आपको क्लियर लिखा हुआ है, इस दवा पर भी पढ़ सकते हैं आप। Apply thirty minutes before bed time, avoid sun exposure and apply sunscreen. देखिए ये मैंने आपको बताया है कि आपको जब आप सो रहे हैं नाइट टाइम में ही आपको यूज़ करनी है। जब भी आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो आपको दिन में सनस्क्रीन ज़रूर लगाना है और आपको सन से मोस्टली तो आपको अवॉइड ही करना है धूप में जाने से। अगर आपको जाना भी पड़ रहा है तो आपको कंपलसरी सनस्क्रीन लगाना है, फेस को अच्छे से कवर करके ही आपको निकलना है, ठीक है। तो ये छोटी छोटी बातें अगर आप ध्यान में रखेंगे तो हो सकता है आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, बट अगर आप सावधानी से काम नहीं करेंगे, सावधानी से इसको यूज़ नहीं करेंगे तो आपको बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिल सकते हैं। ओके, यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर इसका यूज़ भी दिखा रखा है, extra pigmentation from face, nose and cheeks, damaging harmful marks of sunburn and melasma hyperpigmentation. इस तरह से तीनों प्रॉब्लम्स में वर्क करती है, जैसा कि मैंने आपको वीडियो में अच्छे से बताया है। तो उम्मीद करती हूँ गाइस ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।